Welcome to Dragon e commerce YouTube channel. मैं हूं आपका दोस्त Ali Haider और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि अमेज़न के ऊपर आप dropshipping कर सकते हैं या अमेज़न के ऊपर आप dropshipping नहीं कर सकते। ये वीडियो बनाने की ज़रूरत मुझे इसलिए पड़ी क्योंकि मैंने बहुत ही फेमस इन्फ्लुएंसर की एक वीडियो देखी, जिसकी खैर मैं उनका नाम नहीं यहाँ पर लूँगा, लेकिन वो ये बात कर रहे थे कि आप एक प्रोडक्ट अमेज़न के ऊपर थर्टी डॉलर की या फोर्टी डॉलर की सेल कर सकते हैं और वही सेम प्रोडक्ट आपको Ebay या वालमार्ट के ऊपर से टेन या ट्वेंटी डॉलर में मिल जाती है। मतलब आप वही सेम प्रोडक्ट अमेज़न के ऊपर लिस्ट करें थर्टी डॉलर की और वही सेम प्रोडक्ट आप Ebay पे आपको मिल रही है टेन डॉलर की। तो जब आपको अमेज़न के ऊपर ऑर्डर आएगा, आपने क्या करना है, आराम से आपने Ebay या वालमार्ट से वो प्रोडक्ट दस डॉलर की खरीद के अपने कस्टमर को भेज देनी है, तो आपको ट्वेंटी डॉलर इसमें प्रॉफिट मिल जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है। आपको इस वीडियो में हम इस चीज़ को पूरा एक्सपोज करेंगे, मैं इस चीज़ को पूरा डिस्कस करूँगा कि amazon dropshipping अलाउ क्यों नहीं करता और किन किन टर्म्स पे अलाउ करता है। अगर आप अमेज़न की dropshipping से रिलेटेड पॉलिसीज़ वाला पेज देखें तो वहाँ पर अमेज़न ने वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि अगर आप अमेज़न के ऊपर प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं, या तो आप वो प्रोडक्ट अमेज़न के वेयरहाउस में भेजेंगे, जिसको हम अमेज़न एफ बी ए भी बोलते हैं, फुलफिलमेंट बाय अमेज़न, और या अगर आप अमेज़न के ऊपर प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं तो वो प्रोडक्ट, वो इन्वेंट्री आपके पास मौजूद होनी चाहिए और उसकी जो ट्रैकिंग्स आप अपलोड करेंगे वो बिल्कुल वैलिड होनी चाहिए। ट्रैकिंग से क्या मुराद होता है कि जब आप प्रोडक्ट कस्टमर को भेजते हो तो उसको एक ट्रैकिंग दी जाती है, उस ट्रैकिंग की मदद से वो अपने उस पार्सल को ट्रैक कर सकता है। मतलब कस्टमर को पता चलता रहता है कि उसकी प्रोडक्ट जो है वो अब कहाँ तक पहुँच गई और कितने दिनों में उसके पास पहुँच जाएगी। अब हम, अब हम समझ लेते हैं इस कॉन्सेप्ट को कि आप Ebay या वालमार्ट के ऊपर से अमेज़न के ऊपर dropshipping क्यों नहीं कर सकते और वो सेफ़ क्यों नहीं है और अमेज़न अकाउंट सस्पेंड क्यों कर देता है। अब हम एग्जांपल ले लेते हैं कि कोई प्रोडक्ट है जो अमेज़न के ऊपर तो सेल हो रही है थर्टी डॉलर की, लेकिन वही सेम प्रोडक्ट आपको Ebay या वालमार्ट से मिल रही है टेन डॉलर की। अब अगर आप वही सेम प्रोडक्ट अमेज़न के ऊपर सेल कर रहे हो थर्टी डॉलर की, कोई कस्टमर आके परचेज कर लेता है, आप अगर वही प्रोडक्ट Ebay या वालमार्ट से ख़रीद के अपने कस्टमर को भेज देते हो तो कहा यह जाता है कि भाई उसमें आपका ट्वेंटी डॉलर प्रॉफिट बच जाता है। लेकिन ऐसे नहीं है। जब आप कोई भी प्रोडक्ट अमेज़न के ऊपर सेल करते हो तो उसकी एक रेफरल फीस होती है। रेफरल फीस से क्या मुराद है कि प्रोडक्ट को अमेज़न के ऊपर सेल करने की फीस वो राउंड अबाउट प्रोडक्ट की प्राइस का फिफ्टीन परसेंट होती है। तो थर्टी में से जो आप ट्वेंटी काउंट कर रहे हो उसमें अमेज़न की भी फीस शामिल है। दूसरा, अमेज़न ये अलाउ नहीं करता। अमेज़न अलाउ इसलिए नहीं करता, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि अमेज़न इस चीज़ के बिल्कुल अगेंस्ट है कि आप कोई ऐसी प्रोडक्ट सेल करो जो आपके कंट्रोल में नहीं है, जिसके आप वैलिड ट्रू ट्रैकिंग अपलोड ही नहीं कर सकते। अब ये जो इन्फ्लुएंसर इस चीज़ को लेकर बहुत मोटिवेट कर रहे हैं कि आप जी ये dropshipping करें Ebay और वालमार्ट से अमेज़न के ऊपर, इसमें आप बहुत जल्दी पैसा बना सकते हैं। ऐसा नहीं होता, अमेज़न बहुत जल्दी डिटेक्ट कर लेता है। डिटेक्ट कैसे करता है, कैसे अमेज़न को पता चलता है कि भाई ये बंदा dropshipping कर रहा है? होता क्या है कि जब कस्टमर प्रोडक्ट परचेज करता है अमेज़न से थर्टी डॉलर की, आप गए वालमार्ट से फॉर एग्जांपल, आपने वहाँ से टेन डॉलर की वो प्रोडक्ट खरीदी, खरीद के अपने कस्टमर को सेंड कर दी। अब वालमार्ट उस प्रोडक्ट की ट्रैकिंग जनरेट करेगा और वो जो ट्रैकिंग वालमार्ट जनरेट करेगा, जब वही ट्रैकिंग जब आप अमेज़न पे आके, अमेज़न अकाउंट पे आके उस प्रोडक्ट के ऑर्डर की अपलोड करोगे तो अमेज़न फ़ौरन से डिटेक्ट कर लेगा कि भाई ये जो ट्रैकिंग इस बंदे ने यहाँ पर आके इस प्रोडक्ट की अपलोड की है, ये ट्रैकिंग वालमार्ट की है। तो अमेज़न इस चीज़ को डिटेक्ट करके आपका अकाउंट फ़ौरन सस्पेंड कर देगा। अच्छा, अब लोगों ने इस चीज़ का क्या सोल्यूशन निकाला हुआ है, या जो सोल्यूशन बताते हैं वो इसका सोल्यूशन ये बताते हैं कि आप ये करें कि आप कुछ वेबसाइट्स हैं जहाँ से आप फेक ट्रैकिंग्स जनरेट कर सकते हैं, फेक ट्रैकिंग्स यहाँ पर डालें और अपने कस्टमर को प्रोडक्ट शिप करें और यहाँ पर ट्रैकिंग फेक डाल दें। जब आप फेक ट्रैकिंग डालेंगे तो अमेज़न को तो पता नहीं चलेगा कि ये ट्रैकिंग Ebay की है या वालमार्ट की है और अमेज़न आपका अकाउंट सस्पेंड नहीं करेगा। अच्छा, अब फॉर एग्जांपल आप इस चीज़ से बच गए, यहाँ से आप अमेज़न का अकाउंट सस्पेंड होने से आपने बचा लिया। अब अगला स्टेप एक आ जाता है, कस्टमर ने प्रोडक्ट आपसे परचेज किया थर्टी डॉलर की, लेकिन जो प्रोडक्ट आपने कस्टमर को सेंड किया वालमार्ट से लेके या Ebay से लेके वो किया दस डॉलर की। अब कस्टमर ने प्रोडक्ट ऑर्डर की है अमेज़न से, लेकिन जो प्रोडक्ट आपके कस्टमर के पास पहुंचेगी वो पैकिंग किस में होगी, वालमार्ट या Ebay से, क्योंकि आपने तो वहां से परचेज करके भेजी है। और कस्टमर ने परचेज किया थर्टी डॉलर की, लेकिन उसके ऊपर जो इनवॉइस जाएगी वालमार्ट की तरफ से वो कितने की होगी, दस डॉलर की। तो कस्टमर को फौरन से पता चल जाएगा कि ये बंदा dropshipping कर रहा है और अमेज़न को dropshipping बिल्कुल पसंद नहीं है, वो अलाउ नहीं करते, ठीक है। तो वो क्या करेगा, वो कस्टमर अपना रिफंड लेने के चक्कर में और बहुत सारे रीज़न के बिहाफ पे भी अगर प्रोडक्ट की क्वालिटी भी अच्छी नहीं है तो वो फ़ौरन से अमेज़न को रिपोर्ट करेगा कि भाई ये बंदा जो प्रोडक्ट इसने मुझे सेंड की है वो उसके ऊपर इनवॉइस दस डॉलर की है, लेकिन इसने मुझसे चार्ज किए हैं थर्टी डॉलर और ये प्रोडक्ट मुझे वालमार्ट या Ebay की तरफ से आई है। तो अमेज़न को फ़ौरन पता चल जाएगा ये बंदा dropshipping कर रहा है और अमेज़न आपका जो अकाउंट है उसको सस्पेंड कर देगा। तो ये कुछ चीज़ें थी जो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहता था। आप इस तरह के इन्फ्लुएंसर की बातों में बिल्कुल ना आए जो ये कहते हैं कि भाई आप फलां प्लेटफॉर्म से उठा के प्रोडक्ट को दूसरे प्लेटफॉर्म के ऊपर सेल करना शुरू कर दो। ये बिल्कुल सेफ मॉड्यूल नहीं है। आपको एक महीना सेल मिलती है फॉर एग्जांपल, दो महीने आप पैसे कमा लेते हो, लेकिन बाद में जब आपका अकाउंट सस्पेंड होता है तो वो जो पैसे आपने कमाए होते हैं वो भी वो भी आपके वेस्ट हो जाते हैं। तो इसलिए कोशिश ये करो कि प्रोडक्ट सोर्सिंग चाइना से करो। मतलब अगर आप कोई प्रोडक्ट को अमेज़न के ऊपर सेल करना चाहते हो तो आप लीगल वे अपनाओ, उसके लिए कोई मैन्युफैक्चरर ढूंढो, कोई सप्लायर ढूंढो जो आपको उस प्रोडक्ट की इन्वेंट्री प्रोवाइड कर सके, फिर उस प्रोडक्ट को सेल करो। मैं अक्सर प्रोडक्ट्स की वीडियोस लगाता रहता हूँ कि भाई ये प्रोडक्ट जो है आप अमेज़न के ऊपर टेन डॉलर की सेल कर सकते हैं, और यही सेम प्रोडक्ट मैंने कभी नहीं कहा कि वालमार्ट या Ebay के ऊपर ये टू डॉलर की मिल रही है। मैं ये कहता होता हूँ कि ये प्रोडक्ट आपको अलीबाबा चाइनीज सप्लायर की वेबसाइट है, वहाँ से आपको टू डॉलर में मिल जाएगी। दस पीस पचास यूनिट उठाएं, उठा के अमेज़न के वेयर हाउस में भेज दें और इस प्रोडक्ट को बेचना शुरू कर दें। मैं कभी भी dropshipping को प्रमोट नहीं करता इस सेंस में। अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं सीजे dropshipping की और डूबा की, जिसको मैं रेकमेंड करता हूँ कि हाँ भाई आप इसको लेके अमेज़न के साथ dropshipping मॉड्यूल चला सकते हैं। अब होता क्या, अमेज़न अलाउ करता है कि आप डूबा को अमेज़न के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं, ऑथराइज कर सकते हैं डूबा को अमेज़न के साथ, मतलब अमेज़न और डूबा को आप आपस में कनेक्ट कर देते हैं। अब कोई प्रोडक्ट अमेज़न के ऊपर सेल हो रही है फोर्टी डॉलर की, वही सेम प्रोडक्ट आपको डूबा से मिल रही है फिफ्टीन डॉलर की, तो आप क्या करते हो, आप वो प्रोडक्ट अमेज़न के ऊपर लिस्ट करते हो, डूबा को और अमेज़न को आपस में कनेक्ट कर देते हो। अब जब कोई बंदा प्रोडक्ट परचेज करता है अमेज़न के ऊपर फोर्टी डॉलर की, वही सेम प्रोडक्ट आप डूबा से जो कि एक सप्लायर्स का प्लेटफॉर्म है, वहाँ से आप पंद्रह डॉलर का परचेज करके उस प्रोडक्ट को कस्टमर को सेंड कर देते हो। आप खुद नहीं कर रहे होते, वो ज़ाहिर सी बात है सप्लायर जो डूबा के ऊपर बैठा हुआ है वो कर रहा होता है। अब क्या होता है, वालमार्ट और Ebay के केस में आपके पास वैलिड ट्रैकिंग नहीं होती, लेकिन डूबा के केस में जो सप्लायर आपकी प्रोडक्ट को आपके कस्टमर तक पहुंचा रहा होता है उसके पास एक वैलिड ट्रैकिंग होती है और वो वैलिड ट्रैकिंग अपलोड करता है डूबा के ऊपर। अब आपको खुद Amazon के ऊपर आके भी ट्रैकिंग अपलोड नहीं करनी पड़ती क्योंकि डूबा और Amazon आपस में कनेक्ट हो चुके होते हैं। तो Amazon खुद डूबा से फेच कर लेता है, मतलब उठा लेता है उस ट्रैकिंग को, और आपका जो कस्टमर होता है जिसने आपसे वो फोर्टी डॉलर की प्रोडक्ट परचेज किया उसको वो ट्रैकिंग भेज देता है, उसको वो ट्रैकिंग डिलीवर कर देता है कि भाई ये आपके ऑर्डर की ट्रैकिंग है। तो इसलिए डूबा से आप ये काम कर सकते हो कि डूबा को Amazon के साथ कनेक्ट कर दिया, कनेक्ट करने के बाद डूबा से Amazon के ऊपर प्रोडक्ट लिस्ट की, उनको आपस में कनेक्ट किया, जैसे ही ऑर्डर आए तो डूबा का सप्लायर उसको शिप करेगा। ना आपको यहाँ पर फेक ट्रैकिंग जनरेट करने की जरूरत पड़ती है, बल्कि एक वैलिड ट्रैकिंग के साथ प्रोडक्ट आपके कस्टमर तक पहुंच जाती है। तो मैं आप लोगों से यही कहूँगा कि कोई भी बिजनेस स्टार्ट करने से पहले बजाय उसको फैंटासाइज किया है, फैंटासाइज से मुराद ये है कि बस किसी को कमाते हुए देखा या किसी की फेक वीडियोस देखी जो बना बना के उस बंदे ने डाली हुई हैं और उसके पीछे लग गए अंधाधुंध और वो काम स्टार्ट कर दिया। अपनी प्रॉपर स्टडी करें, किसी भी चीज़ को लेके आगे चलने के लिए प्रॉपर स्टडी के साथ प्रोसीड करें, अंधाधुंध dropshipping ना करें। तो इसलिए अगर आपने Amazon के ऊपर dropshipping करनी है तो इस चीज़ को प्रॉपर स्टडी करके स्टार्ट करें। बहुत सारे ड्रॉप शिपर्स हैं जो ये कर भी रहे हैं, लेकिन अगर आप उनके बैक एंड पे देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि वो लोग तीन चार साल से ये काम कर रहे हैं, लेकिन और अब उनको इसका पूरा एक्सपीरियंस हो चुका है, उनको पता है कि Amazon कहाँ पे पकड़ता है, उनको पता है कि कोई प्लेटफॉर्म dropshipping कैसे पकड़ता है और उन चीज़ों के ऊपर उनकी ग्रिप है। आप अब होता क्या है कि आपके पास दो चार लाख आए, पाँच सौ हज़ार डॉलर आया, दो हज़ार डॉलर आया, आप कहते हो कि भाई इस दो हज़ार डॉलर को डबल करता हूँ मैं, dropshipping में लगाता हूँ, दो हज़ार डॉलर इन्वेस्ट करूँगा, मेरा तीन हज़ार डॉलर या चार हज़ार डॉलर बन जाएगा, निकालूंगा दोबारा लगाऊंगा आठ हज़ार हो जाएगा, फिर निकालूंगा, फिर इस पैसे को अंदर डालूंगा, इन्वेस्टमेंट करूँगा और फिर और ज़्यादा पैसे बन जाएंगे। तो और आप, होता क्या है, होता उसके उल्टा है, आप दो हज़ार डॉलर लगाते हो, बाद में आपको हज़ार डॉलर वापस मिलता है, जब वो हज़ार डॉलर दोबारा से लगाते हो तो वो ज़ीरो हो जाता है या अकाउंट सस्पेंड हो जाता है। तो इसलिए कोई भी बिजनेस करने से पहले उसको अच्छी तरह से स्टडी कर लें कि इस टॉपिक से रिलेटेड आपके काफ़ी सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे, आपको काफ़ी सारी चीज़ों का पता चल गया होगा। मैं अक्सर इस तरह की वीडियोज़ नहीं बनाता, मैं अक्सर बस एजुकेशनल कंटेंट बनाता हूँ, मतलब कि किस तरह से प्रोडक्ट को लिस्ट करते हैं, किस तरह से सेल किया जाता है ई कॉमर्स के ऊपर, किस तरह से आप चाइना से सोर्सिंग करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट किस तरह से होता है, आप लेबल्स कहाँ से परचेज करते हैं, शिपमेंट प्लान किस तरह से बनते हैं, कार्टन्स के ऊपर लेबल किस तरह से बनाने हैं। तो मैं अक्सर इस तरह का कंटेंट बनाता हूँ। लेकिन कभी कभार जब कोई चीज़ मुझे पिंच थोड़ा सा करती है और मुझे लगता है कि इस टॉपिक के ऊपर मुझे वीडियो बनानी चाहिए तो मैं उसके ऊपर वीडियो बना देता हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अगर आप चाहते हैं कि मैं इस तरह के टॉपिक्स पे मज़ीद वीडियो बनाऊँ तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं इंशाल्लाह इस तरह के टॉपिक्स के ऊपर और वीडियोज़ भी बनाऊँगा। Thank you so much.